भारत, वर्ल्ड का लाजेस्ट ट्रेक्टर, टू वीलर और त्री वीलर मैनुफेक्चरर है, सेकेंड लाजेस्ट बस मैनुफेक्चरर है, वर्ल्ड का थर्ड लाजेस्ट हेवी ट्रक मैनुफेक्चरर है और फोर्थ लाजेस्ट कार मैनुफेक्चरर है। भारत की आटो मोबिल इंडस्ट्री चाइना, अमेरिका और जपान के बाद दुनिया की चौती सबसे बड़ी आटो मोबिल इंडस्ट्री है और माहना जा रहा है कि 2026 तक ये वर्ल्ड की थर्ड लाजेस्ट आटो मोबिल इंडस्ट्री बन जाएगी। आटो मोबिल सेक्टर का कंट्रिबूशन भारत की जीडिपी में 7.1% है भारत का आटो मोबिल सेक्टर लगबग 35 मिलियन इंप्लॉइमेंट जनरेट करता है भारत में मौजूदा समय में 48 आटो मोबिल कंपनी 12 मोटर साइकल कंपनी और 747 आटो कंपनेंट्स बनाने वाली अपनिया है ये सब सुनके आप लोगों को बहुत प्राउट फिलिंग आ रही होगी और आनी भी चाहिए क्योंकि आज कल देश में इतनी नेगेटिविटी फैली हुई है जिसे लग रहा है कि देश में कुछ सही नहीं हो रहा है तो मैं आपको बता दू कैसा बिलकुल भी कैसा होगा तो जुड़े रहेगे आप इस वीडियो के साथ दोस्तों मैं ऐसे ही एजुकेशनल टॉपिक पे बात करता हूँ तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो अब आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं पेट्रियोन और यूट्यूब में जॉइन बटन के त्रू और 1897 में भारत की रोड पे पहली बार कार चली थी पर उसके बावजू 40 सालों तक भारत में कोई भी वेहिकल का मनुफेक्चरिंग प्लांट नहीं था उस समय भारत में कार्स और दूसरे वेहिकल को बाहर से मंगवाया जाता था पर 1940 से भारत में आटो मोबिल इंडस्ट्री क स्राइन गवर्मेंट के कर दूसरे मंनी शुरूरात होती है 1942 में हिंदुस्तान मोटर, 1944 में प्रीमियर और 1950 में इन महींद्रा एन महींद्रा जैसी भारती कंपनिया वे देशी कंपनियों की कार बनाना शुरू करती थी socialist policy और license राज के चलते भारत में जो foreign companies के manufacturing plant थे वो धीरे धीरे बंद होने लगे आपको एक बात जानके हैरानी होगी कि जब भारत अजाद हुआ था तब भारत में General Motors, Ford, Rooters Group के manufacturing plant मुंबई में थे इतनी बड़ी-बड़ी companies के manufacturing plant एशिया में सिफ भारत में दे पर भारत के license राज के चलते 1954 में ये सारी companies ने अपने manufacturing plant भारत में बंद कर दिये जिसे ये हुआ कि भारत की जो automobile industry थी जो बहुत तेजी से grow कर सकती थी वो नहीं कर पाई इसी license राज और socialist policy के चलते भारत की economy 40 सालों तक अच्छे से grow नहीं कर पा रही थी बहुत से लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि आखिर चाइना भारत से आगे कैसे निकल गया तो उसका जवाब भारत की शुरुवाती दौर में अपनाए गई socialist policy है भारत ने 40 सालों तक अपने देश की अर्थववस्था को बन कर दिया था जिससे भारत की कोई भी कमपनी भारत में इंवेस्ट नहीं कर पा रही थी और license राज होने से उनी private companies को देश में बिजनेस करने की permission मिलती थी जिस पे भारत सरकार का control होता था फिर आता है साल 1991 जब भारत की अर्थववस्था की हालात बिल्कुल खराब हो चुकी थी तब भारत सरकार ने liberalization policy अपनाई और भारत के market को दुनिया भर की companies के लिए खोल दिया जिसका result ये निकला कि एक के बाद एक foreign companies भारत में आने लगी और इंडियन companies के साथ मर्ज होने लगी जैसे की मारूती सुजुकी मारूती इंडियन company हैं और सुजुकी जैपनीज हीरो होंडा अभी ये दोनों company अलग हो चुकी हैं पर पहले ये एक थी साल 2000 से 2010 तक भारत में लगबख हर बड़ी कार company ने अपने manufacturing plant भारत में खुलने शुरू कर दिये liberalization policy अपनाने से भारत के automobile sector में FDI भी बहुत आने लगा साल 2000 से 2020 तक भारत के automobile sector में लगबख 24.5 billion dollar का FDI आ चुका है foreign companies और FDI के आने से भारत के automobile sector के एक्सपोर्ट भी बढ़ने लगी made in India car, American और European market में जाने लगी पिछले 5 सालों में भारत के automobile sector के एक्सपोर्ट में 6.94% की growth देखने को मिली है भारत के automobile sector का एक्सपोर्ट साल दर साल बढ़ता जा रहा है जो की बहुत अच्छी बात है इसी भी साल 2000 में भारत में pollution को कम करने के लिए भारत सरकार ने भारत इस्टेज emission norms की शुरुआत की मजूदा समय में भारत ने सीधे BS4 से चलांग लगाते हुए एक अपरेल 2020 से BS6 लागू कर दिया है तो इतने सालों की मुश्किलों के बाद भारत का automobile sector अच्छे से grow होने लगा था कि साल 2019 में economy slowdown और भारत सरकार द्वारा लाई गई कुछ गलत policies के चलते भारत के auto sector में पिछले 20 सालों में सबसे बड़ी negative growth देखने को मिली car, two wheeler, three wheeler, bus, truck सबकी sales गिर गई vehicles की sales कम होने से production में भी impact देखने को मिला जहां 2018-19 में भारत में 30 million vehicles की production हुई मई 2019-20 में सिर्फ 26 million vehicles की production हुई vehicle production में minus 14.73% की गिरावाट देखने को मिली जो की पिछले 20 सालों में सबसे ज़ादा थी पर इसी दोरान एक अच्छी बात ये हुई कि भारत के automobile sector के export में कमी देखने को नहीं मिले भारत ने पिछले साल के मुकाबले 2019-20 में ज़ादा वेकर्स को export किया था तो इससे एक बात तो सबको समझ में आ गई कि भारत के domestic market में कुछ problem चल ली थी जिसके चलते भारत के automobile sector में downfall देखने को मिल रहा था जिससे भारत का auto sector और negative में चला गया पर अब भारत के auto sector ने फिर से revive होना चालू कर दिया है भारत की automobile की domestic sales महीने दर महीने बढ़ रही है और इसी चीज़ को देखके ये अनुमान लगाया गया है कि 2021 में भारत का automobile sector वापिस से grow होने लगेगा future की बात करें तो भारत की automobile industry future में बहुत तीजी से grow करेगी और 2026 तक world की third largest automobile industry बन जाएगी future में भारत की automobile industry की growth बढ़ने के पीछे बहुत से reason है जैसे कि अभी इस समय भारत में per 1000 individuals में से सिर्फ 22 लोगों के पास car है वही अगर हम दूसरे देशों से compare करें तो अमेरिका में per 1000 individuals में से 980 लोगों के पास car है UK में 800 लोगों के पास car है Canada में 662 लोगों के पास car है Japan में 591 लोगों के पास car है और चाइना में 164 लोगों के पास car है बढ़ते हुए दिखेंगे IEA ने अनुमान लगाया है कि next two decades मतलब की अगले 20 सालों में भारत में per 1000 individuals में से 175 लोगों के पास car होगी और 2030 तक per 1000 individuals में से 70 लोगों के पास car होगी तो vehicles के नंबर के बढ़ने का मतलब ये है कि आने वाले 20 सालों में भारत का का domestic automobile market बहुत तेजी से बढ़ने वाला है जिसके चलते भारत का automobile sector भी बहुत तेजी से ग्रो होता हुआ दिखेगा दूसरा reason भारत सरकार द्वारा लाए गए vehicle scrapping policy है budget 2021 में भारत सरकार ने vehicle scrapping policy को introduce किया था इस policy के तहट 15 साल पुराने commercial vehicle अब 20 साल पुराने private vehicle को scrap किया जाएगा और ये scheme एक अपरेल 2022 से लगू होगी इस scheme के चलते 28 million vehicles को scrap किया जाएगा इन vehicle को scrap करने से एक तो देश में pollution कम होगा दूसरा automobile industry की sales बढ़ेगी और इस से automobile sector की growth में भी बहुत तेजी देखने को मिलेगी तीसरा reason है भारत की आत्म निर्भर policy भारत लगबग 20-25% auto part चाइना से import करता है पसाल 2020 में हुए गलवान incident के बाद से भारत सरकाँ चाइना से भारत की dependency को कम करना चाती है भारत सरकाँ चाती है कि अब भारत में सभी auto components और part को बनाया जाए और इसके लिए भारत सरकाँ ने PLI स्कीम के तहट 51,000 करोड रुपए auto sector को दिये है इस स्कीम के चलते जो भी कमपनी भारत में auto components और part बनाईगी उसे incentive दिया जाएगा तो जैसे जैसे भारत में auto parts और component बनने लगेंगे उससे future में भारत में vehicle के price भी कम होने लगेगी जिससे vehicles की sales बढ़ेंगी और export में भी growth देखने को मिलेगी हम सब को पता है कि future electric vehicles का होने वाला है और जो देश जितना जल्दी electric vehicles की policy को अपनाएगा उसके लिए बहुत फैदे का सौधा होगा क्योंकि electric vehicle के बढ़ने से एक तो crude oil का इंपोर्ट बिल कम होगा दूसरा pollution में भी गिरावट देखने को मिलेगी इसलिए आज के समय में जितने भी बड़े देशे जैसे की America, China ये सब electric vehicle को अपने देशों में promote कर रहे हैं इसी चीज़ को देखते वे अब भारत सरकार भी electric vehicle को भारत में बहुत promote कर रही है electric vehicle को खरीदने के लिए tax benefit दे रही है electric vehicle की manufacturing को बढ़ाने के लिए incentive scheme launch की है जिसके चलते भारत में टेसला आ चुकी है और अब वो भारत के करनाठिका में manufacturing plant के साथ साथ research and development center भी खोल रही है भारत में electric vehicle बनने से भारत को बहुत फायदा हुआ जैसे कि सबसे पहले भारत में electric vehicle की price कम होगी लोग electric vehicles को खरीदना चालू करेंगे जिससे electric vehicles की sales बढ़ेगी इसके साथ सत बहुत सी नई companies और start-up खुलेंगे जिससे बहुत सी jobs generate होगी इसके अलावा जो पुरानी बड़ी-बड़ी automobile company है वो भी electric vehicle culture अपनाएंगी जिससे आने वाले कुछ सालों में आपको बहुत से electric vehicles के manufacturing plant भारत में खुलते हुए दिखेंगे जिससे और jobs generate होगी इसी चीज़ को देखते हुए एक अनुमान लगाया गया है कि 2025 तक भारत का electric vehicle market 50,000 करोडों रुपै लगबक 7 billion dollars होगा 2020 से 2027 तक भारत का electric vehicle market 44% की speed से grow करेगा और 2030 तक 5 करोड डारेक्ट और indirect job generate करेगा तो भारत की automobile industry का future बहुत ही अच्छा होने वाला है तो दोस्तो मुझे लगता है कि अब आपको सब समझ में आ गया होगा तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कीजे और अब आप मुझे support भी कर सकते हैं Patreon और YouTube में Join button के थूँ एक बात मैं कहना चाता हूँ आप जितनी मेरी वीडियो को शेयर करेंगे उतनी रीच मेरी बढ़ेगी और उतनी लोग मेरे से जोड़ेंगे तो वीडियो को शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल भी मत बुलिएगा मैंसे ये एजुकेशनल वीडियोस लाता रहंगो आप लोगों के लिए तो अभी तक के लिए बस इतना ही धन्यवाद जैहिन जैभारत